हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का online study academy में, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन का February 2024 की सीरीज चल रही है, जिसमें सेकंड पार्ट है। यहाँ पे हम कवर करेंगे महत्वपूर्ण सार संग्रह। तो यहाँ पे अलग-अलग क्षेत्रों से लगभग 130 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर किए गए हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, मेक श्योर लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं भारतीय इतिहास एवं संस्कृति के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत के शाक्य गणतंत्र में सभा स्थल में जो भेंट करने वाले स्थान थे उन्हें क्या कहते थे? उन्हें सांथागार कहा जाता था। नेक्स्ट है, अनाज की उपज प्रथम बार किस काल में प्रारंभ हुई थी? तो सबसे पहली बार ये नवपाषाण युग में शुरू हुआ था, यानी सबसे पहले नवपाषाण युग में अनाज का उपज किया गया था। फिर है, महान जैन विद्वान हेमचंद्र ये किस शासक की सभा को अलंकृत करते थे? तो ये रिलेटेड है जयसिंह सिद्धराज की सभा से। नेक्स्ट है, किस उपनिषद में चारों आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था? तो ये आया था जबालोपनिषद में। फिर है, आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण जो है ये किस मुगल शासक के द्वारा करवाया गया था? तो ये निर्माण कराया गया था शाहजहां के द्वारा। फिर है, यवन राजदूतों में से किसने भागवत की उपाधि धारण की थी? तो ये थे हेलियोडोरस, याद रखिएगा हेलियोडोरस, इन्होंने भागवत की उपाधि धारण की थी। फिर है, प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में भवभूति, हस्तिमल तथा क्षेमेश्वर क्यों प्रसिद्ध थे? तो ये जो तीन आपने नाम पढ़े हैं ये प्राचीन नाटककार हैं, इस कारण से ये प्रसिद्ध थे। फिर है, किस मुगल शासक के राज्यकाल में योग वशिष्ठ का निजामुद्दीन पानीपत द्वारा फारसी में अनुवाद किया गया था? तो ये हुआ था अकबर के शासन के दौरान। फिर है, कौन चोल शासक युद्ध भूमि में राजा घोषित हुआ था? तो ये चोल शासक का नाम था राजेंद्र द्वितीय, ठीक है, इन्हें युद्ध भूमि में राजा घोषित किया गया था। फिर है, गुप्तकालीन ब्राह्मी अभिलेख से युक्त जैन प्रतिमाएं किस स्थान से प्राप्त हुई हैं? तो ये प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं दुर्जनपुर से। नेक्स्ट यहाँ पे राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के क्वेश्चन है। पहला सवाल है, किस गवर्नर जनरल द्वारा कांग्रेस को प्रतिबंधित कर दिया गया था? तो लॉर्ड विलिंगडन ने कांग्रेस को प्रतिबंधित कर दिया था, और कब किया था? 1932 ईस्वी में। नेक्स्ट है, ब्रिटिश भारत के किस गवर्नर जनरल ने 1899 में कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट पारित किया था? तो ये क्या था? लॉर्ड कर्जन ने, याद रखिएगा कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट पारित किया था लॉर्ड कर्जन ने। ईयर भी याद रखिएगा कब? 1899, 1899 में।
फिर है भारत सरकार के द्वारा 1919 में आईएलओ के वॉशिंगटन सम्मेलन में मजदूरों का प्रतिनिधि के रूप में किसे भेजा गया था? तो मजदूरों के प्रतिनिधि थे यहाँ पे एन एम जोशी जी। ठीक है, आईएलओ है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। 1919 में यहाँ पे वॉशिंगटन सम्मेलन हुआ था और यहाँ पे मजदूरों के लिए प्रतिनिधि के रूप में भारत सरकार के द्वारा एन एम जोशी जी को भेजा गया था। फिर है मुस्लिम लीग एवं भारतीय कांग्रेस के बीच गतिरोध को दूर करने के लिए सी आर फार्मूला बनाया गया था। आपको बताना है कि ये सी आर फार्मूला किसने बनाया था? तो ये बनाया था चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने। नेक्स्ट है the rise and growth of economic nationalism in India, इसके लेखक कौन है ये बताना है। सबसे पहले पुस्तक का नाम भी याद रखिए, the rise and growth of economic nationalism in India, और लेखक हैं बिपिन चंद्र। नेक्स्ट है आईएनए के अधिकारियों पर मुकदमा कहाँ चलाया गया था? तो इन पे मुकदमा चलाया गया था दिल्ली के लाल किला में। फिर है मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा 1923 में एक पार्टी गठित की गई थी। आपको बताना है कि उस पार्टी का नाम क्या था? उस पार्टी का नाम था स्वराज पार्टी। फिर है खिलाफत आंदोलन, इस खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो प्रमुख नेता थे इस आंदोलन के मोहम्मद अली जिन्ना और शौकत अली। फिर किसके विद्रोह में रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपनी नाइटहुड की जो उपाधि थी इसका परित्याग कर दिया था? तो इन्होंने जलियांवाला बाग जनसंहार के आ, कारण इसके विरोध में जो उनकी नाइटहुड की उपाधि थी उसका परित्याग किया था। नेक्स्ट है अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा एक आंदोलन प्रारंभ किया गया था। आपको बताना उस आंदोलन का नाम क्या था? तो उस आंदोलन का नाम था लाल कुर्ती। आगे यहाँ पे भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान के क्वेश्चन हैं, आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष की अवधि तक अपने पद पे बना रह सकता है? तो यह अनुच्छेद छप्पन के द्वारा ये बताया गया है। फिर है मूल संविधान में राज्यों को चार अलग अलग प्रवर्गों में समाप्त करने के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था? तो फजल अली, याद रखिएगा, फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट है समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है? तो यह अधिकार परीक्षा। फिर है किसी व्यक्ति का अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा जारीकृत समावेश कौन सा है? तो यह है बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट है भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य क्या है? तो कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना वहां पे।
फिर है प्राकलन समिति के सदस्य के रूप में कौन चुने जाते हैं? तो यहाँ पे जो लोकसभा के सदस्य हैं उन्हीं में से प्राकलन समिति के सदस्य भी चुने जाते हैं। नेक्स्ट बताना है वह प्राधिकारी कौन सा है जो भारत की समेकित निधि से राज्यों के राजस्व सहायता अनुदान पर लागू होने वाले सिद्धांतों की सिफारिश करता है? तो ये है लोक लेखा समिति। ये काम किया जाता है लोक लेखा समिति के द्वारा। फिर भारत में मतदान की आयु सीमा 21 वर्ष पहले थी, इसे घटा के 18 वर्ष किया गया है। तो ये 18 वर्ष कब किया गया था, किस साल में? तो ये हुआ था 1989 में। फिर संसद के दोनों सदनों को कितने दिनों के अंदर युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण के कारण उत्पन्न आपातकालीन स्थिति की घोषणा करने की मंजूरी देनी चाहिए? तो यहाँ पे जो ड्यूरेशन है ये एक महीने का है, ठीक है। तो दोनों सदनों को एक महीने के अंदर ये घोषणा करनी होगी। फिर किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित एवं दंडित नहीं किया जाएगा? तो ये कहा गया है अनुच्छेद 20 में। आगे यहाँ पे भारत एवं विश्व भूगोल के क्वेश्चन हैं, इन्हें भी देखते हैं। तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जानते हैं? तो पश्चिम के लोग सप्तऋषि को विग डिपर के नाम से जानते हैं। फिर है अधः शैल यानी कि बैथोलिस, ये किसके द्वारा निर्मित भू आकृतियां हैं? तो जो ज्वालामुखी गतिविधियां होती हैं इनके द्वारा भू आकृतियां बन जाती हैं, उन्हें अधः शैल यानी बैथोलिस कहा जाता है। नेक्स्ट है जब ग्रेनाइट चट्टानें रूपांतरित होती हैं तो उनसे क्या बनता है? उनसे बनता है नाइस। फिर है हेलू धूमकेतु यानी हेलीज कॉमेट, इसकी आवधिकता कितने वर्ष की होती है? तो इसकी आवधिकता होती है 75 से 76 साल की। फिर है सूर्य का अनुमानित व्यास जो है ये पृथ्वी के व्यास से अगर कंपेयर करें तो कितने गुना है? तो पृथ्वी के व्यास से सूर्य का जो व्यास है ये 109 गुना है। फिर दक्षिण भारत की गंडीकोट घाटी यानी the hidden Grand Canyon of India ये किस नदी से बनी है? तो ये निर्मित हुई है पेन्नार नदी से। फिर कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? तो उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में जो वर्षा होती है इसके लिए कारण है पश्चिमी विक्षोभ। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत सातवें नंबर पे आता है पूरे विश्व भर में, एरिया की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से। फिर आपको बताना है कि रेगुर, रेगुर किसे कहा जाता है? तो काली मिट्टी का ही नाम है रेगुर। फिर है intertropical convergence zone, intertropical convergence zone यानी ITCZ, ये एक वायुदाब पेटी है। आपको बताना है कि है कहाँ पे, कहाँ पड़ती है ये? तो ये पड़ती है भूमध्य रेखा पे।
आगे यहाँ पे पर्यावरण एवं जैव विविधता के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, भारत की जैव विविधता के संदर्भ में Ceylon frogmouth, coppersmith barbet, grey chinned minivet और व्हाइट थ्रोटेड रेड स्टार ये क्या हैं? तो ये पक्षी हैं, ठीक है। भारत की जैव विविधता के बारे में बात हो रही है तो यहाँ पे आप चार नाम पढ़ रहे हैं, Ceylon frogmouth, coppersmith barbet, grey chinned minivet और व्हाइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट, तो ये पक्षियों के ही नाम हैं। फिर आपको बताना है कि रामसर सम्मेलन जो है ये किससे संबंधित है? तो आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है रामसर सम्मेलन। फिर भारत में सबसे अधिक जैव विविधता जो है कौन से क्षेत्र में है? तो पश्चिमी घाट सबसे ज़्यादा संपन्न है जैव विविधता से भारत में। फिर जैविक एवं अजैविक संघटकों के मध्य बिचौलिया का कार्य कौन करते हैं? तो जो उत्पादक हैं ये बिचौलिया का कार्य करते हैं किसके बीच में? जैविक और अजैविक संघटकों के बीच में। फिर बताना आपको बुक्सा बाघ परियोजना ये किस राज्य में है? तो ये है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है कॉर्बेट तथा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में वन्यजीव प्रबंधन हेतु किस पैमाने के हवाई छायाचित्र उपयुक्त हैं? तो यहाँ पे उपयुक्त हैं लघु पैमाने वाले हवाई छायाचित्र। नेक्स्ट आपको बताना है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले भी कई बार पूछा जा चुका है, याद रखिएगा। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। अब आप लोगों के लिए क्विज के क्वेश्चन की बारी है। तो पहला राष्ट्रीय उद्यान तो बता दिया जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, अब ये है कहाँ, किस स्टेट में है ये आपको ये बताना है। तो क्विज में आपको इसका आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। आगे देखते हैं, धूल प्रदूषण रोकने के लिए कौन सा वृक्ष उपयुक्त है माना गया है? तो सीता अशोक, ये जो वृक्ष है, पेड़ है, ये धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट आपको बताना है विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछता है इंपॉर्टेंट डेज के सेक्शन में, तो याद रखिएगा विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है हर साल 16 सितंबर को। नेक्स्ट है प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार, ये किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? टायलर पुरस्कार, टायलर अवार्ड है, तो ये पर्यावरण सुरक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है। फिर है भारतीय अर्थव्यवस्था, तो यहाँ पे देखिए किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर नाबार्ड बैंक की स्थापना की गई थी? तो ये समिति शिवरामन समिति। नेक्स्ट नेक्स्ट है किस वर्ष से विश्व जनसंख्या दिवस जो है ये 11 जुलाई को मनाया जाता है? तो सबसे पहले तो ये याद रखिएगा कि विश्व जनसंख्या दिवस है ये 11 जुलाई को मनाया जाता है। अब कब से इसकी शुरुआत की गई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में, 1987।
फिर देश के पहले वस्त्र पार्क या अप्रैल पार्क जिसे कहा जाता है, तो इसकी स्थापना कहाँ की गई थी? तो सबसे पहला जो भारत का वस्त्र पार्क है ये है तिरुपुर में। तिरुपुर कहाँ? तमिलनाडु में। फिर यहाँ पे ब्रिक, वर्तमान में जो ब्रिक्स बन गया है, ब्रिक्स यानी कि Brazil, Russia, India, China, South Africa, तो ये जो ब्रिक्स का ग्रुप है ये एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना कब हुई थी ये बताना है, तो इसकी स्थापना हुई थी 2009 में। फिर है जनांकीय लाभांश के पूर्ण लाभ को प्राप्त करने के लिए भारत को क्या करना चाहिए? तो भारत को कुशलता विकास को प्रोत्साहन देना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। फिर समाचारों में आने वाला डिजिटल एकल बाजार कार्यनीति यानी कि डिजिटल सिंगल मार्केट स्ट्रेटजी, ये पद किसे निर्दिष्ट करता है? तो ये निर्दिष्ट करता है यूरोपियन यूनियन को। नेक्स्ट है उन्नत भारत अभियान कार्यक्रम है, इसका ध्येय क्या है? इसका ध्येय है उच्च शिक्षा संस्थानों को स्थानीय समुदायों से जोड़ा जाए, जिसके समुचित प्रौद्योगिकी के माध्यम से विकास की जो चुनौतियां हैं इनका सामना किया जा सके। इसके लिए शुरू किया गया था उन्नत भारत अभियान। फिर वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन करने में क्या महत्वपूर्ण है? तो अल्पकालिक वित्तीय स्थिति ये महत्वपूर्ण है वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन करने में। फिर गैर Banking वित्तीय कंपनियों के रूप में पंजीकृत किए जाने वाले सूक्ष्म वित्तीय संस्थान किसके द्वारा विनियमित हैं? तो ये Reserve Bank of India RBI यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा विनियमित हैं। फिर स्वावलंबन कार्यक्रम, जिसे पहले नौरड महिला आर्थिक कार्यक्रम के नाम से जाना जाता था, तो इसे समूचे देश में कब शुरू किया गया था? तो पूरे भारत में से शुरू किया गया था उन्नीस सौ बयासी तिरासी के टाइम पे। फिर सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी के क्वेश्चन है। सबसे पहले बताना आपको कि केल्विन स्केल पे जीरो डिग्री सेल्सियस का सही मान क्या होता है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस का मतलब है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस की वैल्यू होती है केल्विन में 273.15 केल्विन। फिर जब एक धातु की छड़ को गर्म करते हैं तो उसका प्रसार क्यों होता है? तो देखिए जो परमाणु होते हैं धातु की छड़ में, गर्म करने से उनके बीच की जो डिस्टेंस है, दूरी है, वो बढ़ जाती है, इस कारण से उसमें प्रसार होने लगता है। नेक्स्ट आपको बताना है बायोगैस किसका मिश्रण है? तो मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखेगा साइंस का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। बायोगैस मिश्रण है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का। फिर कौन सा पद सबसे सटीक रूप से दूध से दही बनने पर क्या घटित होता है इसका वर्णन करता है? तो देखिए प्रोटीन विकृतीकरण, ठीक है, जब दूध से दही बनता है तो वहाँ पे प्रोटीन विकृतीकरण होता है। फिर है हमारी हड्डियाँ और दांत सामान्यतया किस रासायनिक पदार्थ के बने होते हैं? तो हमारी हड्डियाँ और दांत बने हैं ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट से।
फिर है मिनीमाटा बीमारी किस प्रदूषक के कारण उत्पन्न होती है? तो मिनीमाटा बीमारी होती है मरकरी के कारण। फिर नेक्स्ट है एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति में कितने ग्राम प्रति 100 मिली हीमोग्लोबिन रक्त में होता है? तो यहाँ पे 13 से 15, एक स्वस्थ वयस्क व्यक्ति के लिए है ये 13 से 15 ग्राम प्रति 100 मिली हीमोग्लोबिन। फिर मांसपेशियों में किस पदार्थ के एकत्र होने से थकान होती है? मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल जब एकत्र होता है उससे थकान होने लगती है। नेक्स्ट है उन देशों में जहाँ के लोगों का मुख्य खाद्यान्न पॉलिश किया हुआ चावल है, वहाँ के लोग किससे पीड़ित होते हैं? तो वहाँ के लोग बेरी बेरी से पीड़ित होते हैं। फिर है जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता है कि उसे भोजन करना कब रोक देना चाहिए, वह किससे पीड़ित है? तो वह पीड़ित है बुलीमिया से। बुलीमिया में मनुष्य को यही नहीं पता चल पाता है कि वो भोजन करता रहता है, उसको समझ में नहीं आता कि कब उसे रुकना है, तो उस रोग को कहा जाता है बुलीमिया। फिर शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान है, यहाँ पे देखते हैं जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो इसमें संवेदिक, मूर्त और अमूर्त इस क्रम में विकास होता है। फिर किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तूफान और विरोध की अवस्था है, ये किसने कहा था? ये कथन किसका है? तो ये कथन है स्टैनली हॉल का। नेक्स्ट है प्रिया गणितीय प्रश्न करने में निपुण है, उसमें किस प्रकार की बहुबौद्धिकता का अधिकता पाया गया है? तो उसमें तार्किक बुद्धि, याद रखिएगा तार्किक बुद्धि की उसमें अधिकता है, इस कारण से ये प्रिया जो है गणितीय प्रश्न करने में निपुण है। फिर है प्राथमिक विद्यालय के बच्चों को गणित पढ़ाते समय पाठ योजना बनाने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू कौन सा है? सबसे महत्वपूर्ण पहलू है छात्रों को अवधारणाओं के निर्माण की अनुमति देने का अवसर प्रदान करना। फिर उपलब्धि परीक्षण एवं नैवैनिक परीक्षण में किसका अंतर है? तो दोनों ही परीक्षण में उद्देश्यों का अंतर है। फिर है एरिक्सन के अनुसार कौन सी अवस्था में बालक अधिक पहल करता है लेकिन बहुत सशक्त भी हो सकता है, जो दोष भावनाओं की ओर ले जाता है? तो ये अवस्था है तीन से छः वर्ष तक पहल बनाम दोष अवस्था। फिर है नैतिक तर्क का अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्ट किया था? तो ये सिद्धांत स्पष्ट किया गया था लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा। फिर वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने किया था? तो ये प्रयोग किया था मेंडल ने। फिर विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताएं प्रस्फुटित करता है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है हरलॉक का। फिर किशोर अवस्था आदर्शों की अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही जीवन का सामान्य समायोजन है, ये किसका कथन है? तो ये कथन है जीन पियाजे का।
फिर संप्रेषण और संचार है। आपको बताना कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आमने सामने या मध्यस्थ वातावरण में संदेशों का आदान प्रदान करते हैं तो क्या कहलाता है? तो उस टाइप का संप्रेषण कहलाता है अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण। फिर है सिमियोटिक्स क्या है? तो सिमियोटिक्स है संकेतों और प्रतीकों का अध्ययन, विशेष रूप से जब वो बोली जाने वाली और अनिर्दिष्ट चीज़ों का संचार करते हैं तो उसे सिमियोटिक्स कहा जाता है। फिर है सामान्य मानक भाषा का उपयोग, संकुचन और आरामदायक स्वर किस तरह के संप्रेषण की विशेषताएं हैं? तो ये विशेषता है औपचारिक संप्रेषण की। फिर है सामान्यतः कठबोली भाषा का उपयोग, संकुचन और आरामदायक स्वर किस तरह के संप्रेषण की विशेषताएं हैं? तो ये विशेषताएं हैं अनौपचारिक संप्रेषण की। नेक्स्ट है अशाब्दिक संप्रेषण के तत्व क्या क्या हैं? तो अशाब्दिक संप्रेषण के तत्व हैं शारीरिक भाषा, चेहरे के भाव, आंख से संपर्क और प्रोक्सेमिक्स। फिर है प्रोक्सेमिक्स आपने अभी पढ़ा, तो ये प्रोक्सेमिक्स है क्या? तो प्रोक्सेमिक्स इस बात का अध्ययन है कि लोग व्यक्तिगत स्थान का उपयोग कैसे करते हैं। यह अंतरंगता, सम्मान और प्रभुता को भी व्यक्त करता है, तो इसे प्रोक्सेमिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है जब एक सामान्य लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कम संख्या में व्यक्ति, सामान्यतः जो तीन से बारह संख्या होती है, तो इस कम संख्या में व्यक्ति एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करते हैं, तेरह से बारह लोग, तो ऐसे संप्रेषण को क्या कहते हैं? तो ऐसे संप्रेषण को लघु समूह संप्रेषण कहा जाता है। फिर नेक्स्ट बताना आपको एडेप्टर अशाब्दिक संकेत है जिसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है हमारे पर्यावरण के अनुकूल होने या चिंता को दूर करने के लिए। फिर आपको बताना है कि फिट गेटिंग क्या है? तो फिट गेटिंग एक एडेप्टर है जिसका उपयोग चिंता दूर करने के लिए किया जा सकता है। नेक्स्ट है अशाब्दिक संप्रेषण के प्रकार क्या हैं? तो इसके प्रकार हैं प्रतीक, चित्रकार, प्रभावित प्रदर्शन, नियामक एवं अडेप्टर। फिर खेलकूद के कुछ क्वेश्चन हैं, इन्हें देखते हैं। आपको बताना है फुटबॉल में जो गोल पोस्ट है इसकी चौड़ाई कितनी होती है? तो फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है सात दशमलव तीन दो मीटर। नेक्स्ट है हॉकी के मैदान में जो गोल पोस्ट है उसकी चौड़ाई कितनी होती है? तो हॉकी के गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है तीन दशमलव छः छः मीटर। नेक्स्ट है मैराथन दौड़ में कितनी दूरी तक दौड़ना पड़ता है? तो वहाँ पे दूरी होती है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर। फिर बताना हॉकी में जो पेनाल्टी स्ट्रोक होता है, जो पेनाल्टी ली जाती है, तो ये पेनाल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मारा जाता है? तो पेनाल्टी स्ट्रोक मारा जाता है आठ गज की दूरी से। फिर है इलेक्ट्रा गोल्ड कप, ये प्रतियोगिता का नाम है। आपको बताना है कि ये प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो इलेक्ट्रा गोल्ड कप संबंधित है टेबल टेनिस से।
फिर है घुड़सवारी का खेल परिसर जो है किस नाम से जाना जाता है? घुड़सवारी का खेल परिसर को एरिना कहते हैं। नेक्स्ट है वॉली स्मैश सर्विस, ये शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है लॉन टेनिस से। फिर है स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता था? तो सबसे पहला ओलंपिक पदक जीता था स्वतंत्र भारत के लिए के डी जाधव ने। इन्होंने उन्नीस सौ बावन में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में रेसलिंग में पदक जीता था। फिर है भारत के प्रथम टेस्ट क्रिकेट के कप्तान कौन थे? तो प्रथम टेस्ट क्रिकेट के कप्तान थे सी के नायडू, जिनके नाम पे सी के नायडू ट्रॉफी भी है, प्रतियोगिता भी खेली जाती है भारत में। फिर है पहली बार किस वर्ष 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया? ये देखिए यहाँ पे एक और डेटा मिल गया, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। पहली बार कब मनाया गया था? पहली बार मनाया गया था ये उन्नीस सौ पंचानवे में, 1995। फिर कृषि के क्वेश्चन हैं, इन्हें देखते हैं। तो विश्व का प्रथम शाकनाशी यानी कि हर्बिसाइड कौन सा है? तो ये है टू फोर डी, ठीक है, ये विश्व का पहला हर्बिसाइड है टू फोर डी। फिर न्यू लीफ, ये किसकी एक प्रजाति, किसकी किस्म है? तो आलू की एक प्रजाति है जिसे न्यू लीफ कहा जाता है। फिर भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा प्रमुख फसलें, ये किसकी किस्में हैं? तो अंगूर की ये किस्में हैं, अंगूर की किस्में हैं, इनका नाम है सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा। फिर अब पेड़ों की कतारों के बीच में फसलें उगाने की जो पद्धति है इसे क्या कहते हैं? तो इसे तोंगिया प्रणाली कहा जाता है। नेक्स्ट बताना है मुर्रा जानवर की एक प्रजाति है, किस जानवर की प्रजाति है ये बताना है। तो मुर्रा जो है ये भैंस की एक प्रजाति है। फिर शक्तिमान एक और शक्तिमान दो, ये किसकी आनुवंशिक परिवर्तित फसलें हैं? तो ये मक्का की आनुवंशिक फसलें हैं। फिर है बिना बीज के फलों को विकसित करने की जो क्रिया है उसे क्या कहते हैं? इसे टिश्यू कल्चर कहा जाता है। इसके बाद है द्विबीजपत्री तने के संवहनी फूलों के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो इन्हें कहा जाता है मज्जा किरणें। फिर ब्रोकली आपने खाई होगी, ब्रोकली काफ़ी फेमस वेजिटेबल है, काफ़ी हेल्दी भी है। तो आपको बताना है कि ब्रोकली का वानस्पतिक नाम क्या है? तो इसका वानस्पतिक नाम है बी ओलेरेसिया वार इटालिका। लंबा नाम है थोड़ा, लेकिन याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है साइंस में। फिर है वाइट आइसिकल किसकी एक प्रजाति है? तो वाइट आइसिकल प्रजाति है मूली की। अब आगे कंप्यूटर के क्वेश्चन है, इन्हें भी देखते हैं। पहला क्वेश्चन है सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रोसेस को डीबगिंग कहा जाता है। नेक्स्ट है मदरबोर्ड के जिस भाग में इनपुट और आउटपुट कार्ड लगते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे एक्सपेंशन स्लॉट कहा जाता है।
फिर किस मेमोरी को काम करते रहने के लिए लगातार विद्युत आपूर्ति की आवश्यकता पड़ती है? तो यह है static RAM, S RAM. Next आपने एच देखा होगा ब्राउज़र में, एच का फुल फॉर्म क्या है? एच का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol. Next है क्रॉलिंग, इंडेक्सिंग और रैंकिंग, ये शब्द किससे संबंधित हैं? तो ये सर्च इंजन से संबंधित शब्द हैं, क्रॉलिंग, इंडेक्सिंग और रैंकिंग। नेक्स्ट, जब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट के प्रकोष्ठों यानी जो सेल्स हैं इनमें संख्याएँ प्रविष्ट की जाती हैं तो वो पूर्व निर्धारित स्थिति यानी बाय डिफ़ॉल्ट किस ओर होती हैं? तो जो भी संख्याएँ प्रविष्ट की जाती हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट दाईं ओर संरेखित होती हैं एम एस एक्सेल में। फिर एम एस वर्ड में आप किसका चयन करके पूर्व निर्धारित उपांत व्यवस्थाओं यानी कि जो मार्जिन सेटिंग होती है उनको कस्टमाइज यानी अनुकूलित कर सकते हैं या चुन सकते हैं। तो इसके लिए ऑप्शन में आपको लेआउट में जाके मार्जिन सेलेक्ट करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे है O C R, O C R का फुल फॉर्म बताना है। ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है। ध्यान रखिएगा कई बार ये क्वेश्चन आया भी है और ऑप्शन में ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर दिया रहता है, ठीक है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, और बहुत से लोग रीडर में भी टिक कर लेते हैं, तो रीडर नहीं होगा, रिकॉग्नाइजेशन होगा, ठीक है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। फिर एक ही समय पर दोनों दिशाओं में कंप्यूटर से डेटा जो भेजा जाता है तो इसके लिए कौन सी डाटा संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? तो इस डेटा संचार को कहा जाता है फुल डुप्लेक्स, जिसमें एक ही समय में दोनों ओर डेटा भेजा जा सकता है। फिर 1024 किलोबाइट किसके बराबर होता है? ठीक है, एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, तो ये बराबर होता है एक मेगाबाइट के। और लास्ट में यहाँ पे विविध क्वेश्चन है कुछ, इन्हें भी देख लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में थिलाना किसका एक रूप है? तो थिलाना भारतनाट्यम का ही एक रूप है। फिर है चापचर कुट, मीम कुट, पावल कुट, ये कहाँ के त्यौहार हैं? तो ये त्यौहार हैं मिजोरम के। फिर है ब्लैक पैगोडा के नाम से प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ पे है? तो ये प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है कोणार्क में, यानी उड़ीसा में। फिर आपको बताना भरतनाट्यम कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो ये तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है भरतनाट्यम। और अभी हमने ऊपर पढ़ा कि भरतनाट्यम का ही एक रूप है थिलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ का वास्तुविद ले कोर्बुजियर, ठीक है, ले कोर्बुजियर, ये किस देश का नागरिक था? तो ये नागरिक था फ्रांस का।
फिर है आकाशवाणी यानी कि ऑल इंडिया रेडियो AIR ने अपने मूल नाम इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी से काम करना का प्रारंभ किया था। तो इसने इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के नाम से 1927 में काम किया था। ठीक है, इसके बाद फिर ये AIR आकाशवाणी नाम पड़ा था। फिर है यक्षगान कहाँ का लोकप्रिय नृत्य है? तो यक्षगान नृत्य है कर्नाटक का। फिर है झाल, विनाई, दमामा, मुरियो, ये क्या है? तो ये कुमायूं के वाद्य यंत्र थे। नेक्स्ट है गुसाई दत्त किस रचनाकार का मूल नाम है? तो सुमित्रा नंदन पंत, इनका मूल नाम है गुसाई दत्त। और लास्ट क्वेश्चन है चित्राचार्य उपेंद्र महारथी की पुस्तक वेणुशिल्प, इसका संबंध किस कला से है? तो यह संबंधित है बांस कला से। ठीक है, बांस कला से संबंधित है वेणुशिल्प पुस्तक और पुस्तक के लेखक हैं उपेंद्र महारथी। तो आज के अंक में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। जल्दी से ही मार्च की भी सीरीज़ आने वाली है, जैसे ही बुक अवेलेबल हो जाएगी तो उसका वीडियो भी आ जाएगा, तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले इसलिए ऑन कर लीजिएगा बेल आइकन में प्रेस करके। और दूसरी चीज़, प्लेलिस्ट में जाके आप प्रीवियस मंथ के जो एडिशंस हैं उन्हें भी ज़रूर कवर करिएगा। आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम हो या इंडिया लेवल का एग्ज़ाम हो, तो हर एक एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये प्रतियोगिता दर्पण, उसे ज़रूर चेकआउट करिएगा। बाकी इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पे आपको इसके अलावा दूसरे भी इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर मैगजीन है उनकी पीडीएफ मिल जाएगी। Daily current affair, GK, vocab, job alerts, notification, सब कुछ एक ही प्लेस पे अवेलेबल है, तो उसे ज़रूर ज्वाइन करिएगा। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you guys.